दोस्त cheeku अपने यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत करता हूं। जिस भाई ने भी अभी हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक कर लें, जिससे आने वाले नोटिफिकेशन आप तक जल्दी पहुंचें। दोस्तों, किसान भाइयों के लिए सरकार की तरफ से एक खुशखबरी है, किसान कर्जा माफ़ी योजना। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा, जिन किसानों का कर्जा माफ़ होगा वो अपना नाम लिस्ट में कैसे चेक कर सकते हैं। ये 2022 की योजना है, न्यू लिस्ट आई है। मैं आपको बताऊंगा किस टाइप से आपको अपना नाम चेक करना है लिस्ट में, और जो भी किसान इसके लिए वैल्यूएबल होंगे, एलिजिबल होंगे, वो अपना नाम मेन साइट पर जाकर चेक कर सकते हैं। मैं आपको मेन साइट पर लेकर चलता हूँ। लिस्ट 2022 उत्तर प्रदेश कर्जा माफ़ी लिस्ट। दोस्तों, ये सरकार के द्वारा नोटिफिकेशन आया हुआ है। मैं आपको बताता हूँ इसमें किन किन किसान, ये ऑफिशियल न्यूज़ है, आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। ऐसे में जो किसान अपना नाम UP Kisan Rin Mochan Yojana के अंतर्गत देखना चाहते हैं, वह ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना नाम देख सकते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बताऊंगा कैसे आपको अपना नाम चेक करना है और कौन-कौन से किसान इसमें शामिल होंगे। मैं आपको सारी इन्फॉर्मेशन दिखाऊंगा। किसान कर्जा माफ़ी योजना, किन किसानों का कर्जा माफ़ होगा, लिस्ट मैं आपको देखना बताऊंगा कैसे अपना नाम चेक कर सकते हैं और कितने तक का आपका ऋण माफ़ हो चुक माफ़ हो जाएगा, मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। जैसे दोस्तों, यहाँ आप देख पा रहे हैं उत्तर प्रदेश किसान ऋण मोचन योजना 2022, इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा। यह उत्तर प्रदेश किसान कर्ज राहत योजना की शुरुआत राज्य सरकार के द्वारा 9 जुलाई 2017 में की गई थी। दोस्तों, इसकी जो शुरुआत हुई थी 2017 में की गई थी। यहाँ नोटिफिकेशन में सब कुछ है लिखा हुआ, आप देख सकते हैं। एक बार मैं आपको लिंक अपनी वीडियो में डाल दूंगा, आप उसको वहाँ से डाउनलोड करके नोटिफिकेशन को और सब कुछ चेक कर सकते हैं। इसमें 1 लाख रुपए तक का लोन राज्य सरकार के द्वारा माफ़ किया जाएगा किसानों का, और इसका लाभार्थी 86 लाख किसान उठा पाएंगे। तो मैं इसके बारे में आपको फुल इन्फॉर्मेशन देता हूं आपको। और दोस्तों, क्या रहा है, यदि उत्तर प्रदेश का कोई छोटा या सीमित किसान इस योजना के अंतर्गत अपना आवेदन कराना चाहता है तो उसे उससे पहले UP Kisan Karj Mafi Yojana 2022 के ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर अपना आवेदन कराना है। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर इसको साफ-साफ लिखा हुआ है। आपको पहले क्या करना है, कर्जा माफ़ी योजना के अंतर्गत अपना रजिस्ट्रेशन कराना है, अगर किसी को कर्जा माफ़ कराना है तो। दोस्तों, कर्जा माफ़ी योजना के अंतर्गत जो भी डॉक्यूमेंट्स लगेंगे उसके बारे में मैं बताऊंगा आपको। और ये नोटिफिकेशन आप अच्छे से रीड कर लेना, इसके बारे में अच्छे से जानकारी हो जाएगी। मैं आपको बताता हूँ क्या-क्या दस्तावेज़ लगेंगे। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं, आधार कार्ड लगेगा। आधार कार्ड के बाद ज़मीन का दस्तावेज़, उत्तर प्रदेश का स्थायी नागरिक मतलब निवास प्रमाण पत्र आपका लगना है, पहचान पत्र आपका लगना है और पासबुक की फ़ोटोकॉपी लगनी है, मोबाइल नंबर और फ़ोटो लगना है पासपोर्ट साइज का आपका, जब आप ऑनलाइन कराएंगे इसको। मैं ये लिंक वीडियो में डाल दूंगा, आप वहाँ से इसको डाउनलोड करके और चेक कर सकते हैं। चलो मैं आपको मेन साइट पर लेकर चलता हूँ जहाँ पे आपको अपना नाम लिस्ट में चेक करना है। दोस्तों ये मेन साइट है जहाँ से आपको अपना नाम चेक करना है लिस्ट में, किसान ऋण मोचन योजना उत्तर प्रदेश। तो मैं आपको बताऊंगा यहाँ से कैसे आपको चेक करना है। जब आप इसको अपने मोबाइल या लैपटॉप में ओपन करोगे तो आपको सबसे पहले ये मेन पृष्ठ चेक होगा। उसके बाद आपको नीचे आना है। नीचे आके आपको यहाँ पे एक ऑप्शंस मिलेगा, अपना ऋण मोचन की स्थिति जाने। दोस्तों यहाँ पर आके यहाँ पर आके आपको क्लिक करना है। यहाँ से क्लिक करके एक पेज ओपन होगा। पेज ओपन होने के बाद यहाँ पे लिखा होगा ऋण मोचन की स्थिति देखें। तो यहाँ पर सबसे पहले अपना खाते का प्रकार चूज़ कर लेंगे और बैंक, अपना जो भी बैंक है आपका, आप वो बैंक देख लेंगे, जिला और ब्रांच और किसान क्रेडिट कार्ड संख्या, मोबाइल नंबर डालेंगे और कैप्चर डाल के सबमिट कर देंगे। जिन जिन भाइयों का किसान कर्जा माफ़ी योजना में नाम होगा उनका वहाँ से शो हो जाएगा, लिस्ट में नाम आ जाएगा। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। Thank you for watching video.